हाल फिलहाल Maruti Suzuki अपनी सभी गाड़ियों को है वो सीएनजी में कन्वर्ट करती जा रही है और इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो ईवी की ओर कन्वर्ट होती जा रही है। तो देखा जाए तो ये Maruti Suzuki कौन सी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है कि वो ईवी में अपनी गाड़ियों को ना कन्वर्ट करके वो सीएनजी में कन्वर्ट कर रही है। सो हेलो एवरीवन, chopahiya Vahan की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करेंगे क्यों मारुति अपनी सभी गाड़ियों को वो सीएनजी में कन्वर्ट करती जा रही है और इंडिया की most popular sub four metre SUV the Grand Vitara Brezza क्या आपको सीएनजी में मिलेगी, सीएनजी में आपको कौन कौन से ऑप्शन मिलेंगे, क्या नए फीचर्स आएंगे, क्या इसकी प्राइस रहने वाली है, क्या इसकी लॉन्च डेट रहेगी, ये सारी बातें आज इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Maruti Suzuki ऐसा क्यों कर रही है, सभी अपनी गाड़ियों को सीएनजी के अंदर क्यों कन्वर्ट कर रही है। हाल ही में पहले वेगनार आती थी, हाल ही में अभी दो तीन दिन पहले सिलेरियो को भी सीएनजी के अंदर इंट्रोड्यूस किया है, अर्टिगा भी पहले सीएनजी के अंदर आती थी। अब हमें सुनने को मिल रहा है कि बलेनो, स्विफ्ट डिजायर और इनकी भी टेस्टिंग चल रही है और brezza भी आपको सीएनजी के अंदर कंपनी प्रोवाइड करवा रही है। तो देखा जाए तो जैसे टाटा है, अपनी सभी गाड़ियों को टियागो, टिगोर वगैरह, नेक्सॉन, इन सभी गाड़ियों को वो ईवी के अंदर कन्वर्ट कर रही है। वहीं Maruti Suzuki अपनी अलग चाल पे चल रही है और वो सभी गाड़ियों को सीएनजी के अंदर कन्वर्ट कर रही है। तो दरअसल इसका रीजन ये है कि मारुति को ये पहले से ही पता है कि ईवी जब तक आएगा उसको इंडिया के अंदर बिल्डअप होने में पूरे एक डाउन टू अर्थ आदमी या फिर मिडिल क्लास लोग तक आने में काफ़ी समय लगेगा, क्योंकि अभी मेट्रो सिटीज़ के अंदर भी इतने आपके चार्जिंग पॉइंट है वो अवेलेबल नहीं हुए हैं। तो जो नॉर्मल सिटीज़ हैं इंडिया की, वहाँ पे चार्जिंग पॉइंट अवेलेबल होना काफ़ी बड़ा काम है। हालांकि ये पाँच से दस साल के अंदर बहुत अच्छा बिल्डअप हो जाएगा, लेकिन पाँच से दस साल तक अपनी गाड़ियों को कैसे बेचें, इसी वजह से जो सीएनजी के अंदर है मारुति अपनी गाड़ियों को लेके आ रही है। मारुति को ये पता है कि इंडियंस लोग हैं वो सीएनजी गाड़ियां ज़रूर लेते हैं, लेकिन उसके अंदर वो एलपीजी फिलअप करते हैं और एलपीजी की अवेलेबिलिटी इतनी अच्छी है कि आपको हर घर के अंदर मिलने लग गई है। अभी प्रधानमंत्री ने भी उज्ज्वला योजना नाम से हर घर पे सिलेंडर है वो उपलब्ध करवा दिए हैं। तो हम जो इंडियंस हैं वो सीएनजी नहीं डाल के हमारे जो लोकल एरिया है वहाँ पे एलपीजी डाली जाती है और अपनी गाड़ियों को रन किया जाता है। तो जो Maruti Suzuki है उसको जो इंडियन वायर है उनके बारे में काफ़ी अच्छे से पता है कि इंडियंस हैं वो किस प्रकार से सीएनजी को यूज़ में लेंगे। इलेक्ट्रिक को सही से काम में नहीं ले सकते, क्योंकि इंडिया के अंदर आज भी ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे दिन के अंदर लाइट ही लाइट ही पूरे टाइम चौबीसों घंटे नहीं आती है। तो वो अपनी गाड़ियों को कब तो वो चार्ज करेंगे, कब उनको वो गाड़ियाँ वगैरह चलाएंगे। तो इस प्रकार से वो ईवी पे ना कन्वर्ट करके वो अपनी सभी गाड़ियों को है वो सीएनजी के अंदर कन्वर्ट कर रही है। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए बात करते हैं नेक्स्ट जनरेशन brezza से कि आपको ये कब लॉन्च होगी। तो ये आपको अप्रैल के सेकेंड वीक के अंदर ये गाड़ी लॉन्च हो सकती है, क्योंकि जल्द ही इसके पहले नेक्स्ट जनरेशन बलेनो भी लॉन्च होने वाली है। वो आपको फरवरी के सेकेंड वीक के अंदर लॉन्च होगी। मैंने हाल ही के अंदर वीडियो बनाई है नेक्स्ट जनरेशन बलेनो से रिलेटेड, उसमें आपके सारी सवालों की जवाब मिल जाएंगी कि उसके अंदर सीएनजी मिलेगा नहीं मिलेगा, प्राइस क्या रहेगी, कब लॉन्च डेट है, कौन से आपको नए फीचर्स मिलने वाले हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन के अंदर लिंक आ रहा है, वहाँ पे जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपका कोई भी क्वेरी है तो आप उस वीडियो के अंदर कमेंट डाल दीजिए, मैं नेक्स्ट जो जब भी वीडियो बनाऊँगा उसमें आपका जो कमेंट है उसके सवाल के जवाब में ज़रूर प्रोवाइड करवाऊंगा। अब बात करें brezza के बारे में तो ये अप्रैल के सेकंड वीक के अंदर आपकी लॉन्च होगी। अब इसके अंदर आपको जो इंजन ऑप्शन की बात करें तो कंपनी इसके अंदर डीजल प्रोवाइड नहीं करवाएगी, क्योंकि Maruti Suzuki ने जब से बी एस सिक्स लॉन्च हुआ है उसमें डीजल को बंद कर दिया है, क्योंकि जो डीजल को अगर बी एस सिक्स के अंदर ये Maruti Suzuki कन्वर्ट करती है तो उसकी प्राइस एक्सपेंसिव हो जाती है। तो आल्दो वो गाड़ी है जैसे brezza अभी दस लाख की आपको ठीक ठाक मॉडल के अंदर आपको मिलती है, अगर वो आपको डीजल के अंदर कंपनी प्रोवाइड करवाती है तो उसकी रेंज है वो तेरह से चौदह लाख brezza की चली जाती है। तो तेरह से चौदह लाख में brezza कोई खरीदना नहीं चाहेगा। इसी वजह से Maruti Suzuki ने अपने सारे डीजल ऑप्शन है वो बंद कर दिए हैं। अब सिर्फ पेट्रोल के अंदर ही आपको मारुति गाड़ी देखने को मिलती है। तो अगेन कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे कि डीजल के अंदर brezza आएगी कि नहीं आएगी, तो अभी तक कोई भी मारुति का ऐसा विचार नहीं है कि वो डीजल के अंदर लेके आए। हाँ, हाल फिलहाल फ्यूचर के अंदर अगर वो इंजन को ट्यूनअप कर लेते हैं और वो उस प्राइस रेंज के अंदर सही बैठता है तो कंपनी ज़रूर अपने डीजल इंजन को है वो इंट्रोड्यूस कर सकती है। पहले जो brezza आती थी वो आपको सिर्फ डीजल के अंदर मिलती थी, जो फिएट का मोस्ट पॉपुलर 1.3 लीटर का डीजल इंजन था, जो 89 bhp power generate करता था और दो, दो सौ एन एम का टॉर्क जनरेट करता था, जो काफ़ी फ्यूल एफिशिएंस जो इंजन माना जाता था, लेकिन हाल में वो डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अब बात करें तो brezza के अंदर 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है। यही सेम इंजन आपको अर्टिगा के अंदर भी देखने को मिलता है। ये 105 bhp की पावर जनरेट करता है और 138 एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। देखा जाए तो पेट्रोल डीजल इंजन के अंदर सिर्फ इतना सा ही फर्क रहता है कि इनका जो टॉर्क है वो थोड़ा कम ज़्यादा होता है। वही जो पहले brezza थी उसमें दो सौ एन एम का टॉर्क मिलता था, लेकिन पेट्रोल के अंदर आपको सिर्फ एक सौ अड़तीस एन एम का ही टॉर्क मिल रहा है। अब बात करें तो कंपनी इसके अंदर सीएनजी भी लेके आएगी। जैसे अर्टिगा के अंदर सीएनजी आ रही है, वही सेम सीएनजी आपको brezza के अंदर भी देखने को मिलेगी। सेम यही इंजन आपका रहने वाला है। सीएनजी लगने के बाद थोड़ी सी गाड़ी की जो पावर है वो कम हो जाती है। आपको 92 bhp की पावर मिलेगी और 122 एनएम का टॉर्क ये जनरेट करके देगा। देखा जाए तो सीएनजी लगने के बाद ये इंजन आपको कम पावर और कम टॉर्क जनरेट करके देगा, लेकिन सीएनजी के हिसाब से देखें तो ये काफ़ी अच्छी पावर और टॉर्क जनरेट करके दे रहा है। ये ऑलरेडी इंजन आपको अर्टिगा के अंदर देखने को मिलता है। जो अर्टिगा सीएनजी आती है वो 26 के एम पी एल प्रति केजी की आपकी जो माइलेज है वो निकाल के देती है। तो आल्दो जो brezza है उसका वेट अर्टिगा की तुलना में काफ़ी कम है, तो ये आपको 27 से 28 जो के एम पी एल पर के जी की माइलेज है वो इंजन जरूर निकाल के देगा। देखा जाए तो ये काफ़ी अच्छा मार्केटिंग के रूप से मूव हो सकता है, क्योंकि इस सेगमेंट में इंडिया के अंदर अभी सब फोर मीटर एसयूवी का सेगमेंट काफ़ी पॉपुलर है। लोग ऐसी गाड़ियां लेना चाहते हैं कि जैसे सडान को आप लोग कम प्रीफर कर रहे हैं, एक ऐसी गाड़ी हो जो लोग रूरल एरिया के अंदर भी काम लें, जो बड़ा टायर मिले आपको, फाइव सीटर मिले, ज़्यादा सेफ्टी मिले, तो लोग सब फोर मीटर को ज़्यादा खरीद रहे हैं। और सब फोर मीटर के अंदर भी अगर सी एन जी ऑप्शन है वो प्रोवाइड हो जाता है। आपसे पहले सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में आपको सीएनजी प्रोवाइड नहीं करवाई जाती थी, लेकिन अब मारुति पहली ऐसी गाड़ी है जो सब फोर मीटर सेगमेंट के अंदर सीएनजी प्रोवाइड करवा रही है। हाल ही में इसके अंदर कंपटीटर है Venue है, कि या सोनेट है, नेक्सॉन है, डब्ल्यू आर वी है, ये गाड़ियाँ आपको सिर्फ डीजल और पेट्रोल के इंजन ही प्रोवाइड करवाते हैं, सीएनजी नहीं प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये हो गई आपको कौन कौन से इंजन ऑप्शन मिलेंगे, सीएनजी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। अब एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको बताऊं, सीएनजी अभी हाल ही के अंदर कंपनी आपको इंट्रोड्यूस नहीं करेगी, ये आपको सिर्फ पेट्रोल के अंदर इंट्रोड्यूस करके देगी। बाद में जैसे जैसे एक दो महीने बाद में, जैसे हमने हाल ही में देखा था कि पहले सिलेरियो दीपावली पर लॉन्च हुई थी नेक्स्ट जनरेशन, उसमें लॉन्च के टाइम कंपनी ने ये रिवील नहीं किया था कि हम सीएनजी के अंदर लेके आएंगे, लेकिन अभी एक दो दिन पहले ही कंपनी ने न्यू सिलेरियो नेक्स्ट जनरेशन को सीएनजी के अंदर कन्वर्ट किया है। और दूसरा जो बड़ा पॉइंट है, मारुति इसको मिड वेरिएंट के अंदर ही सीएनजी लेके आती है, आपको टॉप वेरिएंट के अंदर सीएनजी देखने को नहीं मिलेगा। जैसे सिलेरियो की बात करें तो आपको सिर्फ वीएक्सआई मॉडल के अंदर ही सीएनजी देखने को मिलता है। अर्टिगा की बात करें तो अगेन आपको वीएक्सआई मॉडल के अंदर ही सीएनजी को देखने को मिलता है। तो brezza के अंदर आपको चार मॉडल मिलने वाले हैं, L X I, V X I, Z X I और जेड एक्स आई प्लस। जो वी एक्स आई है वो आपको बेस मॉडल से एक ऊपर मॉडल रहने वाला है, जिसमें आपको मिनिमम जो आपकी ज़रूरतों के सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं वी एक्स आई मॉडल के अंदर। तो कंपनी इसी के अंदर लॉन्च करती है। टाटा वाले क्या करते हैं, टाटा टियागो के अंदर आपको सभी मॉडल्स के अंदर सीएनजी प्रोवाइड करवाई जा रही है। टाटा टियागो का एक्स जेड प्लस मॉडल है वो आपको ऑन रोड नौ लाख रुपए का पड़ता है। तो टाटा टियागो जैसी गाड़ी को सीएनजी के अंदर नौ लाख रुपए में कोई भी आदमी नहीं खरीदेगा। इसी वजह से Maruti Suzuki मार्केटिंग स्ट्रेटजी के तहत ये जानती है कि सीएनजी लेने वाला बंदा कभी भी अगर जेड एक्स आई प्लस के अंदर सीएनजी कंपनी प्रोवाइड करवाती है तो उसकी प्राइस बारह से तेरह लाख रुपए तक चली जाएगी। तो बारह से तेरह लाख रुपए में कोई भी बंदा सीएनजी गाड़ी नहीं लेगा, इस वजह से कंपनी इंट्रोड्यूस नहीं करती है, वो सिर्फ वीएक्सआई मॉडल के अंदर आएगा। दूसरा एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी ये भी होती है, तो वो बेस मॉडल के अंदर सीएनजी अवेलेबल करवाएं तो ऑन पेपर वो गाड़ी कस्टमर को कम नहीं लगेगी, मतलब मार्केटिंग करेगी कंपनी तो ऐसा लगेगा जैसे सीएनजी भी प्रोवाइड करवा रही है सब फोर मीटर सेगमेंट में और काफ़ी जो चीप प्राइस के अंदर प्रोवाइड करा रही है। लेकिन उनको ये नहीं पता है कि वो आपको सिर्फ मिड बेस मॉडल के अंदर ही कंपनी प्रोवाइड करवा रही है, ना कि टॉप मॉडल में। अगेन ये आपको सिर्फ brezza के वीएक्सआई मॉडल के अंदर ही सीएनजी मिलेगी। टॉप मॉडल अगर आप लेना चाह रहे हैं तो उसमें आपको सीएनजी नहीं मिलेगी। आप या तो आफ्टर मार्केट या फिर अलग से brezza का किट भी आता है सीएनजी का, जो आप मारुति सर्विस सेंटर से भी फिटअप करवा सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा रिलायबल नहीं रहता है जितना मारुति खुद लगा के पहले से जो वेरिएंट है वो देती है। अब आल दो brezza के अगर आप फीचर्स वगैरह देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, आई बटन के अंदर लिंक आ रहा है, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, उसमें आपको सभी फीचर्स वगैरह स्पेसिफिकेशन मैंने बता रखे हैं। मैं जल्दी जल्दी आपको बता दूँ कि इस नई brezza के अंदर आपको कौन कौन से नए फीचर्स देखने को मिलेंगे जो पहले brezza के अंदर नहीं आते थे और Maruti Suzuki ने भी आज तक कभी अपनी गाड़ी के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं किए हैं। पहला आपको शार्क फिन एंटीना मिलेगा, जो आज से पहले मारुति गाड़ियों में आपने शायद ही देखा होगा, आपको हुंडई टाटा वगैरह की गाड़ियों में देखने को मिलता था। दूसरा आपको कंपनी सनरूफ प्रोवाइड करवाएगी। पहले Maruti Suzuki क्लेम करती थी कि इंडिया का क्लाइमेट है वो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सनरूफ है वो प्रोवाइड करवाई जाए, लेकिन जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है, अभी हाल ही में हमने देखा था कि टाटा नेक्सॉन है वो ऊपर फ़र्स्ट नंबर पे चली गई है, वहीं brezza तीसरे नंबर पे आ गई है सेल्स के मामले में। तो कंपनी से देखा जाए तो सेगमेंट में सभी गाड़ियों के अंदर सनरूफ मिलती है। एक brezza ही ऐसी गाड़ी है जिसमें आपको सनरूफ नहीं मिलती है। तो अब आने वाली brezza के अंदर आपको सनरूफ मिलेगी। यहाँ पे आपको पेडल शिफ्टर मिलेंगे। पहले brezza किसी भी गाड़ी में आपको पेडल शिफ्टर नहीं देखने को मिलते थे, लेकिन अब हाल ही में जो लीक्स फीचर्स हैं उसमें आपको पेडल शिफ्टर मिलेंगे। नया आपको डैशबोर्ड मिलेगा, हेडअप डिस्प्ले मिलेगी। ऐसा डिस्प्ले आपने जो टाटा की गाड़ियों में उसमें देखा होगा, लेकिन आज से पहले मारुति किसी भी गाड़ी में नहीं देखा होगा। ये आपको सभी गाड़ियों के अंदर अब आने को लग जाएगा। हमने बलेनो की भी पिछली वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि आपको जो हेडअप डिस्प्ले है, म्यूजिक सिस्टम, वो आपको ऊपर की ओर उठा हुआ मिलेगा। एक्सटीरियर की बात करें तो आपको न्यूली जो बम्पर है वो मिलेगा, आपको डुअल प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिलेंगे, डुअल आपको जो एलईडी फॉगलैम्प मिलेंगे, नहीं आपको ग्रिल वगैरह मिलने वाली। ये कॉस्मेटिक चेंज हर सेगमेंट के अंदर हर रहते हैं। टायर साइज आपको वही मिलने वाली है दो सौ पंद्रह बाई साठ आर सिक्सटीन. न्यू डिजाइन के आपको अलॉय व्हील मिलेंगे। साइड की ओर से ऐसा कोई भी चेंजेस नहीं किया हुआ मिलेगा। जो जो व्हील आर्च क्लाइडिंग है वो आपको बड़ी कर दी गई है, पहले आपको थोड़ी छोटी साइज की मिलती थी। पीछे की ओर अगेन ये गाड़ी बहुत गाड़ियों से कॉपी की हुई है, ये तीन से चार गाड़ियों की कॉपी की हुई लगती है। पहले आपको यूएसए के अंदर निशान कंपनी की गाड़ी आती है पाथ फाइंडर से, उससे इस गाड़ी को कॉपी किया गया है, जो आप पीछे की अपनी वीडियो के अंदर देख सकते हैं। पाथ फाइंडर गाड़ी की जो एलईडी जो पूरा बॉडी स्ट्रक्चर है सेम इसी गाड़ी के अंदर आपको कॉपी किया हुआ लगता है। दूसरी इसकी जो नाम की बात करें, जैसे brezza बीच में लिखा हुआ है तो ये मुझे कुछ कुछ ट्राइबर है जो अभी इंडिया के अंदर आ रही है उसकी कॉपी की हुई लगती है, लेकिन जो डिजाइन है वो ऑल्दो अलग अलग टेस्ट के हिसाब से हो सकता है, किसी को अच्छा लगे किसी को अच्छा नहीं लगे। पीछे की ओर आपको न्यूली लॉन्च है वो टेल लैम्प मिलने वाले हैं। अगेन ये एलईडी रहने वाले हैं। पिछले वाले वेरिएंट में अभी ओल्ड brezza में आपको एलईडी मिलते थे, अब भी आपको एलईडी मिलने वाले हैं। यहाँ पे आपकी brezza की बड़ी बड़ी स्पेस देखी ब्रांडिंग मिलेगी, सुजुकी का लोगो। अगेन मारुति ने बी एस सिक्स आने के बाद में दो हज़ार अठारह से अपनी सभी गाड़ियों के अंदर है वो ब्रांडिंग बंद कर दी है। पहले आपको V X I, Z X I, Z X I plus ये सभी लिखे हुए आते थे, लेकिन अब आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा। पहले साइड में Maruti Suzuki भी लिखा हुआ आता था, जो कंपनी ने अब हटा दिया है, वो किसी भी मॉडल या फिर किसी भी गाड़ी के अंदर अब ये नहीं देते हैं। पीछे की ओर आपको नया बम्पर मिलेगा, वाइपर वॉश डिफोगर ये पहले भी आपको मिलते थे। अगेन सनरूफ की मैंने बात कर ही ली है। कुछ जो यूट्यूबर है वो कह रहे हैं आप नेक्स्ट जनरेशन brezza के अंदर आपको लेदर सीट्स मिलेंगी, लेकिन मैं आपको बता दूं आपको लेदर सीट्स कंपनी इस सेगमेंट या फिर इस प्राइस रेंज के अंदर Maruti Suzuki कभी भी नहीं प्रोवाइड करवाएगी, क्योंकि Maruti Suzuki को पता है कि इंडियन वायर हैं, अगर आप लेदर सीट्स भी उनको प्रोवाइड करवा दोगे तो फिर भी वो सीट कवर उन गाड़ी उन सीट्स के ऊपर है वो लगाएंगे। तो इसी वजह से कंपनी इस सेगमेंट के अंदर लेदर सीट्स नहीं प्रोवाइड करवाएगी, क्योंकि लेदर सीट्स प्रोवाइड करवाने से उनकी प्राइस है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। आप यहाँ पे आपको अगेन फैब्रिक सीट्स ही मिलने वाले हैं, क्योंकि Maruti Suzuki as an accessories भी एक्सेसरीज से भी बहुत ज़्यादा पैसे कमाती है। मैं ऐसे यूट्यूबर से कहना चाहूँगा कि जो फेक इन्फॉर्मेशन है वो लोगों को नहीं प्रोवाइड करवाएं। उसकी वजह से क्या होता है कि आप ज़्यादा फीचर्स बताएंगे तो एक बार ज़रूर आपकी लोग वीडियो देखेंगे, लेकिन वो उनका मोटिव बन जाएगा। नेक्स्ट टाइम अगर आपको उनको गलत चीज़ बताओगे या फिर ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं बताओगे तो उनका ये मोटिव बन जाएगा कि नहीं ये बंदा या फिर ये यूट्यूबर है वो आपको गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रहा है, तो आप नहीं देख पाओगे। इसी वजह से मेरा रहता है कि जो ऑथेंटिक न्यूज़ होती है वही मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। अगर मैं आपको गलत न्यूज़ या फेक न्यूज़ प्रोवाइड करवाने लग गया तो आप मेरा चैनल नहीं देखोगे, आपका यह मोटिव बन जाएगा कि मैं जब भी वीडियो डालूंगा कि नहीं ये बंदा गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ये सही इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा है। इसी वजह से मेरा ये रहता है कि जब भी कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है वो ऑथेंटिक होती है तभी मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं अगली वीडियो के अंदर जो नेक्स्ट अगले दिन मैं डेली वीडियो बनाता हूँ तो आपकी जो कमेंट्स हैं उनके सवाल हैं उनके जवाब जरूर दूंगा। आज हम उसी मामले में बात करने वाले हैं। पीछे मैंने brezza की वीडियो बनाई थी और जो हाल ही के अंदर कल बलेनो की वीडियो बनाई थी उसमें कुछ लोगों की क्वेरी थी। उसमें सबसे पहले हैं तुषान बानिक नाम के हमारे सब्सक्राइबर। तुषान लिखते हैं नेक्स्ट जनरेशन baleno cng में लॉन्च होगी क्या? तो Tushan next generation Baleno although launch होगी, लेकिन अभी लॉन्च नहीं होगी। सिर्फ पहले कंपनी पेट्रोल के अंदर इंट्रोड्यूस करेगी, उसके एक दो महीने बाद में वो आपको सीएनजी के अंदर प्रोवाइड करवाएगी और ये आपको मिड मॉडल के अंदर रहने वाला है, टॉप मॉडल के अंदर कंपनी प्रोवाइड नहीं करवाएगी। दूसरे हमारे सब्सक्राइबर हैं गौरव सिंह, ये लिखते हैं बलेनो के वीडियो पे, ब्रो प्लीज़ एक बार अपकमिंग पोलो facelift 2022 के बारे में बताएं, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तो ज़रूर गौरव, आने वाले टाइम के अंदर मैं ज़रूर पोलो facelift 2022 के अंदर जो आ रही है उसकी वीडियो बनाऊंगा। अब अगले हमारे सब्सक्राइबर हैं मोमिन नासिर, ये लिखते हैं डीजल में आएगा कि नहीं। ये मैंने पहले ही बता दिया है कि बलेनो डीजल के अंदर नहीं आएगी, सिर्फ आपको पेट्रोल और सीएनजी के अंदर आएगी। और आल्दो अगर कंपनी चाहे तो ईवी के अंदर भी इसको ट्रांसफर कर सकती है। अभी जो बॉडी स्ट्रक्चर इस हिसाब से बनाई जाएगी कि आगे उसको ईवी के अंदर भी कंपनी कन्वर्ट कर सके, तो डीजल में आल्दो नहीं आएगी। अब brezza की वीडियो कमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारे हरवीर सिंह एक सब्सक्राइबर हैं, वो लिखते हैं सर सीएनजी में आएगी क्या? तो नो डाउट सर सीएनजी के अंदर आएगी, लेकिन अभी कंपनी लॉन्च सिर्फ पेट्रोल के अंदर करेगी। सीएनजी के अंदर आपको एक से दो महीने के अंदर लॉन्च लॉन्चिंग आपको देखने को मिल जाएगी। अगले हैं दिगंबर पवार, ये लिखते हैं कि डीजल में लेके आओ। तो भैया डीजल के अंदर मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता दिया है कि डीजल में अभी कंपनी नहीं लेके आएगी। आल्दो जो इसका 1.3 लीटर है उसको ट्यूनअप इस प्रकार से कर लिया जाता है कि वो कॉस्टिंग के अंदर काफ़ी इफेक्टिव ना पड़े, तो ज़रूर कंपनी डीजल के अंदर लेके आ जाएगी। लेकिन अभी जो मार्केट है वो ईवी या फिर सीएनजी की ओर कन्वर्ट होता जा रहा है, तो डीजल के अंदर मुझे नहीं लगता लेके आएंगे। हाँ, उसको कन्वर्ट कर लिया, डीजल इंजन को इस प्रकार से ट्यूनअप कर लिया कि वो ज़्यादा प्राइस रेंज के अंदर या फिर महंगा ज़्यादा नहीं पड़े, तो डीजल के अंदर जरूर आ जाएगी, बाकी नहीं आएगी। अगले हैं जॉय सी, तो ये लिखते हैं which month is gonna launch. तो जॉय ये अगले मंथ अप्रैल के अंदर आपकी ये है सेकेंड वीक के अंदर ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी। अनुप्रीत लिखते हैं प्राइस, मतलब ये brezza के प्राइस के बारे में पूछ रहे हैं। तो अभी जो brezza आ रही है उससे पचास से साठ हज़ार रुपये है जो brezza आपकी महंगी हो सकती है, क्योंकि कुछ ऐसे फीचर हैं वो कंपनी पहली बार इंट्रोड्यूस करी है, जैसे three sixty degree camera, sunroof, shark fin antenna, ये फीचर ऐसे हैं जो पहली बार brezza में आपको देखने को मिलेंगे। तो पचास से साठ हज़ार रुपये वो एक्स शोरूम बता रहा हूँ, ऑन रोड वो आपकी डेढ़ लाख रुपये भी गाड़ी महंगी हो सकती है, लेकिन पचास से साठ हज़ार एक्स शोरूम आपकी गाड़ी महंगी होगी। वहीं वाकड़े कह रहे हैं वन पॉइंट फाइव लीटर डीजल आ जाए तो मज़ा ही आ जाए। वन पॉइंट फाइव लीटर डीजल वाकड़े नहीं आएगा, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। ये गाड़ी फिर आपको क्रेटा की प्राइस रेंज के अंदर मिलेगी। तो आप खुद बताइए, आप क्रेटा लेना पसंद करेंगे या फिर उसी प्राइस रेंज में brezza? तो 1.5 लीटर इसके अंदर डीजल नहीं आएगा। फिर वाकड़े कह रहे हैं कि मैंने कहीं वीडियो में बताया था कि पहले brezza के अंदर कूल्ड ग्लव बॉक्स आता है, तो, तो वाकड़े लिखते हैं कूल्ड ग्लव बॉक्स नहीं आता है brezza में। तो वाकड़े आता था पहली brezza के अंदर कूल्ड ग्लव बॉक्स। आप ऊपर वाले जो brezza के अंदर दो ग्लव बॉक्स आते थे, अपर और जो नीचे वाला। यहाँ पे कूल्ड ग्लव बॉक्स का मेरा मतलब ये है, कंपनी एक ऐसी वेंट लगा के और छोटा सा दे देती है, आप ज़्यादा फ्रिज की तरह यूज में नहीं ले सकते, बस आपकी चीज़ है वो नॉर्मल टेम्परेचर पे रहती है, ज़्यादा ठंडी भी नहीं हो पाती और ज़्यादा गर्म भी नहीं हो पाती। तो ये सभी कुछ कमेंट्स थे जो मैंने मोस्ट मोस्ट हैं वो आपके लिए लेके आया हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। आगे जो और बाकी कमेंट बच गए हैं वो आगे की वीडियो में लेके आऊँगा। अगर आपका भी कोई क्वेरी है तो आप ज़रूर बताइए। तो आल तो मैंने बता दिया है कौन कौन से आपको नए फीचर्स मिलेंगे, नया डैशबोर्ड वगैरह, नए इंटीरियर आपको देखने को मिलेगा। पहले brezza क्रिटिसाइज करी जाती थी अपने इंटीरियर को लेकर, आल तो जो बॉडी लैंग्वेज है सेम वही रहने वाली है, कुछ कॉस्मेटिक इसके अंदर चेंज किए गए हैं। सो इसी प्रकार की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।